अगर मैं आपसे ये बोलूं कि आपने कभी E M A two use किया है कि नहीं, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का लेंथ टू लगा के चार्ट पे कभी यूज किया है, आप मुझे यही कहेंगे कि नहीं भैया कभी यूज नहीं किया है, मैंने टू हंड्रेड यूज किया है, फिफ्टी यूज किया है और फाइव भी यूज किया है लैम्बोर्गिनी वाले भैया के कहने पे, लेकिन टू तो कभी नहीं यूज किया। और अगर मैं आपको ये बात कहूं कि आपके समान ही आंसर, आप वाला ही उत्तर ज्यादातर 99% लोग यही देंगे कि ई एम ए टू तो मैंने कभी यूज नहीं किया है। इससे हम क्या अंदाजा लगा सकते हैं? हम अंदाजा ये लगा सकते हैं कि ई एम ए टू कोई नहीं यूज करता है और कोई भी काम जो कोई नहीं यूज कर रहा है वही एक्चुअल ट्रेडिंग में होता है एज। तो अगर सवाल यहां पे यही उठता है कि क्या मैं इंडिकेटर से पैसे कमा सकता हूं, बिल्कुल कमा सकते हैं। सच्चाई ये है कि जो जो इंडिकेटर आपके आंखों के सामने आते हैं ना, ये बड़े-बड़े इंडिकेटर्स जिनके बारे में बहुत बातें होती हैं, जैसे आरएसआई हो गया, मैकडी हो गया, एटीआर हो गया, एडीएक्स हो गया, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज हो गया, इन सबों को जिन्होंने खोजा, जिन्होंने बनाया है, वो मैथमेटिशियन रहे हैं, बहुत बड़े-बड़े, बहुत बड़े-बड़े ट्रेडर और इन्वेस्टर रहे हैं और बहुत बड़े-बड़े रिसर्च किए हैं। उन लोगों ने बड़ा घनन अध्ययन करके ये इंडिकेटर्स बनाए हैं। लेकिन क्योंकि ये सारे इंडिकेटर्स आप, मेरे और सभी के बीच इतने ज्यादा प्रचलित हो चुके हैं कि सभी लोग इनका प्रयोग करते हैं, और सभी लोग इनका जब प्रयोग करते हैं तो मार्केट में सबको पता है, जिनके पास ज्यादा पैसा है, जो बड़े इंस्टीट्यूशनल प्लेयर्स हैं मार्केट में, स्टॉक मार्केट में, दे नो कि आप भी वही इंडिकेटर वैसे ही यूज कर रहे हैं। तो अगर कोई एक चीज जो पूरी दुनिया को पता है कि ये ऐसे ही यूज की जाती है, तो क्या वो चीज हिट कर जाएगी? वो चीज आप प्रॉफिट देगी? नहीं देगी। तो पॉइंट यहां यही बनता है कि इंडिकेटर्स फेल इसीलिए होते हैं क्योंकि उसी इंडिकेटर को उसी तरीके से बहुत सारे लोग यूज कर रहे होते हैं। प्लस एक और बात है कि सबसे पहले तो प्राइस बनता है, उसके बाद इंडिकेटर वो चीज रिफ्लेक्ट करता है अपने ऊपर। प्राइस पहले बन जाता है, वो कुछ प्रेडिक्ट नहीं करता है। Most of the indicators are lagging. Lagging मतलब पीछे होते हैं, आगे नहीं देख पाते हैं। हालांकि कुछ इंडिकेटर्स को आप आगे देखने के लिए यूज कर सकते हैं, लेकिन अब आपको सोचना यह है कि पैसे इंडिकेटर से बनाने कैसे हैं जब वही इंडिकेटर सबके पास मौजूद हैं। इसका सिर्फ एक छोटा सा उपाय है, देखिए पूरा लॉजिक आपको समझ में आ जाएगा। लॉजिक ये है कि अगर आपको लॉस हो रहा है कोई इंडिकेटर को यूज करके, तो इस बात को समझ लीजिए कि उस इंडिकेटर को उस तरीके से यूज कर रहे हैं बहुत सारे लोग। वही मैं कह रहा हूं, अगर मैं आपसे पूछूं कि आपने ई एम ए 200 या 50 लगा के कितनी बार यूज किया है, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज 200 आपने कितनी बार यूज किया है, आप कहेंगे बहुत बार यूज किया है। और आप में से 99% लोग, 99% लोग बोलेंगे हाँ, सबसे पहले तो मैंने ई एम ए ही लगाया था, ई एम ए का क्रॉसओवर ही पे मैंने ट्रेड लेना शुरू किया था, मैंने पहले आर एस आई ही लिया है, आर एस आई में वही 70-75 के ऊपर जाएगा तो मैं सेल कर दूंगा। यही सेम स्ट्रेटेजी सबके पास है।
तो आप कुछ यूनिक कर कहाँ रहे हैं? पूरे दुनिया को पता है कि वही स्ट्रेटजी आप भी यूज कर रहे हैं और 99% लोग यूज कर रहे हैं, और क्योंकि 99% लोग वही स्ट्रेटजी यूज कर रहे हैं तो वो तो फेल होनी ही होनी है। बड़े प्लेयर्स जिनके पास पैसा है वो क्यों चाहेंगे कि आपको प्रॉफिट हो? उन्हें मालूम है कि आप कब सेल करने वाले हैं उन्हीं indicators के बेसिस पे, लेकिन वो उस इंडिकेटर को आपको बेवकूफ बनाने के लिए यूज करते हैं, वो ट्रेड करने के लिए यूज नहीं करते। अगर आपको कोई भी इंडिकेटर, मैं कहता हूं कोई भी इंडिकेटर, रैंडम कोई भी इंडिकेटर उठा लीजिए, उसको आपको यूज इस तरीके से करना है। अगर प्रॉफिट बनाना है, पैसे बनाने हैं, करोड़पति बनना है, तो उस इंडिकेटर को आपको इस तरीके से यूज करना है कि आप 100 लोगों से, 1000 लोगों से पूछ लीजिए, वो इंडिकेटर उस तरीके से कोई भी व्यक्ति यूज ना कर रहा हो। छोटा सा है देखिए ट्रिक, छोटी सी ट्रिक है। किसी भी इंडिकेटर को अच्छे से यूज करना हो तो बस यही मान लीजिए, यही ट्रिक दिमाग में भर लीजिए कि उसको आपको इस तरीके से यूज करना है जिस तरीके से कोई समाज में उसको यूज ना कर रहा हो। 1000 लोगों से पूछ लीजिए, लाख लोगों से पूछ लीजिए, लेकिन उस इंडिकेटर को उस तरीके से कोई यूज ना कर रहा हो जिस तरीके से आप यूज कर रहे हैं। मैं आपको छोटा सा एग्जांपल ऐसे ही मेरे रैंडम दिमाग में आ रहा है, स्ट्रेटेजी मत बना लीजिएगा, लेकिन अगर मान लीजिए कि आप ये दिमाग लगाते हैं कि आरएसआई जब 50 को टच करके फिर उसके बाद 20 को टच करेगा और उसके बाद जब 25 पे हिट होगा तो 25 पे मैं शॉर्ट कर दूंगा पोजीशन। अब इसके पीछे का लॉजिक मेरे को नहीं पता, लेकिन अगर आप 1000 लोगों से पूछेंगे, लाख लोगों से पूछेंगे कि क्या भैया इस तरीके से आरएसआई को यूज करते हो, वो कहेंगे नहीं, ये कौन सा तरीका है, ऐसे नहीं होता आरएसआई यूज, जब 80 के ऊपर जाता है तो सेल कर देते हैं, ये है आरएसआई का यूसेज। देखा, कोई नहीं यूज कर रहा है उस इंडिकेटर को उस तरीके से। तो इसीलिए मैंने आपसे शुरुआत में पूछा था, क्या आपने कभी EMA 2 यूज करके देखा है? आप लाख लोगों से पूछ लीजिए, शायद ही कोई बोलेगा कि EMA 2 हाँ मैं यूज करता हूं, शायद कोई ना बोले। तो इसी कारणवश मैंने बोला कि EMA 2 यूज करके तो देखिए, मैंने यूज किया है, मेरे पास एक स्ट्रेटजी भी है, इट्स ऑलमोस्ट प्रॉफिटेबल। हाँ ये है कि थोड़ा सा ड्रॉडाउन उसका ज्यादा है, लेकिन यूज किया जा सकता है क्योंकि दूसरे उसको यूज नहीं कर रहे हैं। आपको सिंपल सा ट्रिक इस दिमाग में भर लेना है कि कोई भी इंडिकेटर उठा लीजिए, उसको उस तरीके से यूज कीजिए जिस तरीके से हजार या लाख लोग उसको यूज नहीं कर रहे हैं। All indicators are good, all indicators have some edge in it, लेकिन आपको उसे यूज अलग तरीके से करना है, तभी आप होंगे प्रॉफिटेबल और तभी आप बना पाएंगे इंडिकेटर के बेसिस पे एक्चुअली ढंग से करोड़ों रुपए।